वेलकम दोस्तों, स्वागत है सिरोही बकरी जंगल सीरीज़ के वीडियो पार्ट फोर में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी और काफ़ी सारे लोग हैं जो मुझे कमेंट करते हैं, कॉल करते हैं। ऑलरेडी वो मैं वीडियो में बता दिया करता हूँ, फिर भी जो है काफ़ी सारे लोग कॉल करके जो बताता हूँ वही बार बार पूछते हैं। तो देखो, जान लो ये चीज़ें, अगर आप बकरी पालन करना चाह रहे हैं तो ये चीज़ें आप जानोगे, वीडियो देखोगे तभी समझ में आएगा। बकरी की थन की क्वालिटी आपके सामने देख रहे हो, ये टोटल किसानों की बकरियाँ होती है, क्योंकि मैं जंगल सीरीज़ ये बना रहा हूँ आप लोगों के लिए। तो पीछे जो है तीन वीडियो ऑलरेडी आ चुके हैं, ये चौथा वीडियो है। तो वीडियो में समझने की कोशिश करें कि आप बकरी पालन करना चाह रहे हैं तो कैसे मेंटेन करना है, दूध निकालने की क्या तकनीकी है। आप देख रहे हैं किसान लोग यहाँ पे, ये बकरी आप देख रहे हैं चार थन वाली, देख रहे हैं दो धार इधर से निकल रही है, दो धार इधर से निकल रही है, चार धार एक साथ निकल रही है। और कैसे जो है आराम से बैठ के दूध निकाल रहे हैं। बकरी की जो है आदत बनी हुई है, वो कितनी अच्छी आदत है कि बकरी आराम से खड़ी है भैंस की तरह और जो बंदा है वो आराम से दूध निकाल रहा है। तो ये बकरियां जो है ट्रेडरों के पास नहीं मिलती। आप देख रहे हैं ये चार जो है थन यहाँ पे बकरी के दिख रहे हैं, दो दो अलग अलग पार्ट में। तो दोस्तों इस वीडियो में आप समझने की कोशिश करो, ये बकरियां जो है ट्रेडरों के पास नहीं मिलती है। आज तक जो आप वीडियो देखते आ रहे हैं वो ट्रेडरों के वीडियो है। ट्रेडर क्या करते हैं, इन किसानों के पास जाते हैं, बकरियां इन्हीं की होती है, लेकिन वो बकरी खरीदते हैं जो बिल्कुल किसानों के कोई काम की नहीं है, दूध भी नहीं दे रही है, या उसकी आदतें अच्छी नहीं हैं, या फिर उसके बच्चे की क्वालिटी अच्छी नहीं है, या फिर आ, वो बकरी जो है कुछ ना कुछ कमियां होती है। आप देख रहे हैं ऐसी बकरियां किसानों के पास मिलती है, दूध निकाल रहे हैं, देख रहे हैं कितने आराम से जो है ये बकरियां दूध निकलवा रही है। तो मेरा कहने का मतलब ये है, जंगल में घूमने का मतलब ये है कि आप इस वीडियो के अंदर नोटिस करो, चारों तरफ आप देखेंगे तो किस प्रकार जो है ये फार्म जो है, मतलब बाड़ा ही बोलते हैं इसको, चारों तरफ ये झाड़ियाँ लगा रखी है, ठीक है ना, बकरी इसके अंदर ही रहती है। और ये जो इनका रहने का है, देख रहे हो कैसे किस तरीके से ये जो किसान हैं बकरियों को रखते हैं। कहने का मतलब कितना कम खर्चे के अंदर ये बकरी पालते हैं। बिल्कुल ऐसे जो पेड़ों के डंडे काट काट के ये इनका जो है घर बनाया हुआ है, छपरा बनाया हुआ है, ऐसे में ये बकरियां रहती है आराम से। और कितनी हेल्दी बकरियां हैं। आप फार्म पे भी अगर बकरी देखोगे ना तो ऐसी बकरी नहीं मिलेगी। आराम से खुले में खाने के लिए देखो ये फीड ट्रे इन्होंने बना रखी है। किसान का मैनेजमेंट समझोगे आप कि किसान बकरी कैसे रख रहे हैं, कैसे पाल रहे हैं, ये इनका ब्रीडर है। सारी चीज़ें समझ के ही Goat Farming करना चाहिए। इसलिए बोलते हैं ना वैज्ञानिक विधि, ये किसानों ने कहीं से वैज्ञानिक विधि नहीं ली, लेकिन क्या काफ़ी सारे किसान ऐसे हैं जो सच्चाई ये है कि जो फार्म पे बहुत हाइजेनिक तरीके से फार्मिंग कर रहे हैं, उससे भी अच्छी क्वालिटी की बकरियां ये पालते हैं। सिर्फ ग्रेजिंग करवाते हैं, थोड़ा बहुत इनको जो है फीड दे देते हैं। बकरियों की आप देखिए क्वालिटी देखिए, बकरी कितनी यहाँ पे 100 किलो 120 किलो तक की बकरी है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आप बकरी पालन करना चाह रहे हैं तो आप लोग एक बकरी दो बकरी अगर ख़रीदना है तो चलो ठीक है, ऑनलाइन ख़रीद ली भाई, लेकिन कोई बीस बीस बकरी खरीद रहा है, पचास पचास बकरी खरीद रहा है, वो सिर्फ वीडियो देख के और बकरियां खरीद रहे हैं। तो वो बकरी ट्रेडर्स के पास जो बकरी होती है, या तो वो किसान के पास कोई काम की बकरी नहीं होती, वो बकरी ट्रेडर के पास मिलती है, या फिर मंडी से लाई हुई बकरी आपको ट्रेडरों के पास मिलेगी। आपको Goat Farming करना ही है, दो पैसा ज़्यादा लग जाएगा, लेकिन अच्छी क्वालिटी की बकरी लो ताकि आपका फार्म जो है फेल ना हो, सक्सेस ही हो। तो आप लोग अगर ऐसी बकरियां खरीदना चाहते हैं तो संपर्क करिए, हमसे जुड़िए, हम यहाँ तक आपको लेके जाएंगे, आपको सारी जानकारी देंगे, समझाएंगे, हेल्प करेंगे। मेरा एक ही मकसद है कि जो भी बकरी पालन करना चाहते हैं उनको सही सटीक जानकारी मिले और जहाँ अच्छी बकरी मिले और जो कहीं धोखाधड़ी न हो, ऐसी जगह पे जो है बकरी खरीदारी करवाने की हम कोशिश करते हैं। और आप देख रहे हैं बकरियां जो है कितने आराम से यहाँ पे घूम रही है, फिर रही है, खा रही है। तो बकरी पालन में सबसे बड़ा जो चीज़ है ना, उसका मैनेजमेंट, उसका खर्चा क्या है। आप लोग खरीदारी करके लेके जाते हैं बाहर के लोग, उनके पास जो है मैनेजमेंट बिगड़ जाता है, बकरी को सही ढंग से खिला नहीं पाते हैं, पूरा टोटली पैसों का खिलाते हैं। कुछ भी ऐसा सोर्स नहीं है उनके पास कि वो ग्रेजिंग करवा लिया गया घुमा के। लेकिन आप पैसों से भी खिला रहे हो तो भाई किस बकरी को खिला रहे हो, जिसकी ग्रोथ अच्छी है उसको खिला रहे हो, या ऐसे ही सड़ी गुड़ी बकरी उठा लेते हो और उस पर आप जोर दे रहे हो। तो ऐसे फार्म आपका सक्सेस होने वाला नहीं है। मैं आप लोगों के लिए ये जंगल सीरीज़ लेके आया हूँ, तो आप वीडियो जो है देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। किसी भी प्रकार की जानकारी हो तो मुझे व्हाट्सअप करें। काफ़ी सारे कॉल मेरे पास पेंडिंग पड़े रहते हैं, मुझे भी दुख होता है, पर क्या कर सकता हूँ भाई। मेरा नंबर जो है बिल्कुल सार्वजनिक हो रखा है, दिन में हज़ार हज़ार, दो सौ दो सौ, पाँच सौ पाँच सौ कॉल आएंगे तो मैं अटेंड नहीं कर पाता हूँ। तो आप लोग व्हाट्सअप पे मैसेज कर दें ताकि रिप्लाई आपको हंड्रेड परसेंट व्हाट्सअप पे मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हर बार की तरह इस बार भी आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।